नमस्कार दोस्तों, आज जिस स्टॉक की चर्चा मैं करने वाला हूं दोस्तों, उसको करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जहां एक तरफ बाजार ऑल टाइम हाई के नियर है दोस्तों, उसके विपरीत ये स्टॉक लगातार गिरावट दिखा रहा है। पिछले एक साल में अगर आप देखेंगे तो ऊपरी स्तरों से लगभग स्टॉक 22% गिर चुका है दोस्तों। और ये वो स्टॉक है जिसमें मैं अक्सर कहा करता हूँ कि भाई कोई भी गिरावट हो, ये स्टॉक में खरीदारी का मौका हमेशा रहेगा। ये वो स्टॉक है दोस्तों जो मैंने कल आप कह सकते हैं दो दिन पहले ही, एक दो दिन पहले, एक दिन पहले ही जस्ट मैंने सुबह सुबह वीडियो डाली थी टॉप टेन स्टॉक्स की, उसकी एक कैटेगरी में आता है। तो क्या इतनी गिरावट के बाद जो बाजार की विपरीत स्थिति तरह शो कर रहा है, यानी जहां बाजार ऊपर जा रहा है इस स्टॉक में सिर्फ और सिर्फ गिरावट देखने को मिल रही है, क्या खरीदना चाहिए? बहुत सारे सवाल निवेशकों के मन में दोस्तों इस लार्ज कैप आईटी स्टॉक को लेकर के हैं। तो बहुत सारी चीज़ों में चर्चा करेंगे। देखिए इस पूरे वीडियो का जो मकसद है ना वो दो तरह से है। पहला, अभी एक फॉरेन ब्रोकरेज हाउस ने कुछ बातें कही हैं पूरी की पूरी आईटी इंडस्ट्री के लिए, पहली चीज़ वो आपके साथ रखूंगा। उसके बाद आप देखेंगे क्वार्टर फोर के नंबर्स में क्या हिट रहा है, क्या मिस रहा है, और फिर दोस्तों कुछ con call highlights, conference call highlights, फिर आखिरी में वैल्यूएशन। और जो एक चीज़ दोस्तों आपके साथ मैं आपका आपको यही बताना चाहूँगा कि जो डर है ना, ये जो गिरावट का तौर है, इसके पीछे का कारण ये है, कई जगह ये बातें चल रही है कि जो फर्स्ट हाफ होने वाला है, अभी जो आप कह सकते हैं जून के बाद जो रिजल्ट सीजन फिर से स्टार्ट होगा, जो फर्स्ट हाफ होने वाला है वो बहुत बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं जो पिछला क्वार्टर गया है मार्च क्वार्टर, उससे कमज़ोर होगा। प्लस जो मैनेजमेंट की कमेंट्री है वो ख़राब रहेगी। यही नहीं, जो ईपैम जो यूएस की कंपनी है उसने जो आप कह सकते हैं अचानक से अपने सुर बदल लिए हैं, क्या बड़ी कंपनियां भी अपने सुर को चेंज कर लेंगी, यानी डिस्क्रिशनरी स्पेंड कम हो रहा है, हमें कुछ कमज़ोरी दिख रही है पूरे बाजार में, ऐसे बहुत सारे आप सकते हैं नेगेटिव कमेंट्री आ सकती है। तो इसका एक ओवरहैंग है दोस्तों स्टॉक में। तो अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं, निवेश की सोच रहे हैं, दोनों ही सूरत हाल में दोस्तों ये वीडियो बहुत काम आएगी। और मैं आपको बता दूं आज रात नौ बजे दोस्तों आप और मैं क्यू एन ए सेशन करेंगे। जैसे मैं हर सैटरडे रात को नौ बजे लाइव आता हूं, तो लाइव सेशन में कोई भी क्वेरी या आप कह सकते हैं कोई भी इशू हो या आप कोई जानकारी मुझे देना चाहते हैं जो मैं अक्सर मिस कर जाता हूं, तो आकर के वहां पर ज़रूर बात कर सकते हैं। मुझे लगता है काफ़ी अच्छा सेशन हो सकता है, मेरे लिए सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा दोस्तों। ठीक है, तो सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं जहां पर हर एक चीज़ के ऊपर डिटेल एनालिसिस करेंगे दोस्तों। और मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता हूं दोस्तों, तो चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइएगा, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक करके औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, और प्लीज़ जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं गाइस ऑल नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा। तो अब चलते हैं दोस्तों इस वीडियो के सेकंड पार्ट की तरफ। पहले एक चीज़ यहाँ लिखी होगी एनालिस्ट कॉल, ठीक है, एनालिस्ट कॉल, और यहाँ पे जो चीज़ आप पाएंगे Infosys sees maximum downgrade since last quarter.
खास करके इन्फोसिस में आप देखेंगे ना, हर कोई सिर्फ और सिर्फ डाउनग्रेड्स की बात कर रहा है, कर रहा है। और ये आर्टिकल कोई बहुत पुराना नहीं दोस्तों, 5 जून 2023 का है। और मुझे लगा जब बाजार ऑल टाइम हाई है, अब इसके ऊपर वीडियो बनाना जरूर सही रहेगा दोस्तों, क्योंकि आप समझिए, आप जिस लार्ज कैप आईटी कंपनी में निवेश करने वाले हैं वो कितने ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ के सामने रखी हुई है, ये आपको पता होना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि स्टॉक पे निवेश करना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स हैं, मैंने हमेशा कहा है जब बाजार में हर कोई स्टॉक में निगेटिव हो जाए उस समय से खरीदना शुरू करने, लेकिन एक्यूमुलेट करें, बहुत बड़े लमसम अमाउंट से प्लीज़ बचें। और इन्फोसिस जैसी कंपनी अगर आपको यहाँ से जिसमें वो ट्रेड कर रही है 10 से 15% अगर नीचे मिल जाती दोस्तों, और आपका विजन 2 से 3 सालों का है, तो, तो देखिए कोई बात ही नहीं है, आप आराम से इस पर पोजीशन बना सकते हैं और 2 से 3 सालों में ये स्टॉक आपको एक काफ़ी अच्छे लेवल दे सकता है दोस्तों। इतना ही नहीं, मैं बहुत सारे इंटरव्यूज़ देख रहा दोस्तों, तो सबका ये मानना है कि जो क्वार्टर वन और क्वार्टर टू है दोस्तों, यानी कि first half of this financial year, यहाँ तक आपको बाजार में प्रेशर देखने को मिलेगा। और उसके बाद जो तमाम जो आप कह सकते हैं अटकलें कि भैया यूएस के बाजार कैसे रहेंगे, यूएस से किस तरह की आप कह सकते हैं जो डिमांड है वो प्लस होगी या माइनस होगी, रशिया यूक्रेन वॉर जो यूरोप में टेंशन है वो भी काफ़ी हद तक कम होगी। तो मुझे ये लगता है, और तमाम जो आप कह सकते हैं रिपोर्ट्स और जो इंटरव्यूज में देख रहा था उसके हिसाब से, और सिर्फ इन्फोसिस नहीं, जो बड़ी आईटी कंपनीज हैं, जो बादल हैं उसमें शंका के, वो हट जाएंगे। तब तक स्टॉक कहाँ जाकर गिरते, कहाँ जा तक, कहाँ तक जाके गिरेगा। और देखिए, अगर टीसीएस और इन्फोसिस जैसी कंपनीज अगर गिरती नहीं है ना, तो भागेंगी भी नहीं, वो आपको सिर्फ और सिर्फ एक मौका देंगी एक्यूमुलेट करने का, और वो निवेशक जिनके अंदर पेशेंस नहीं है ना, वो स्टॉक से निकल जाएंगे। और वही दोस्तों, मैं वही कहता हूँ, अगर इन्वेस्टर हैं तो बोर्डम की आप कह सकते हैं आदत डाल दीजिए, बोरियत की आदत डाल दीजिए, क्योंकि जो बोरियत से नहीं कह सकते हैं, जिनको बोरियत में मज़ा आता है वो इन्वेस्टमेंट में काफ़ी अच्छे रिटर्न कमाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और देखिए, मैं जो आपको बोल रहा था, मूडीज़ ने कहा है कि भाई जिस तरह से मूडीज़ का ये मानना है कि आईटी सेक्टर में वो अभी भी बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं डाउनग्रेड देख कर रहे हैं, उसे बहुत ज़्यादा डाउनग्रेड देख रहे हैं पूरे के पूरे आईटी सेक्टर में। और जैसे ही दोस्तों ईपैम ने अपनी बात कही कि भैया अब जो कंपनीज है ना, उनका नेचर बहुत बदल चुका है। अभी कुछ दिन पहले उनके आप कह सकते हैं, अगर आप स्टॉक मार्केट को अगर देखते भी हैं, थोड़ी कुछ न्यूज़ हेडलाइंस भी पढ़ते हैं, तो आपको पता होगा उन्होंने ये गाइडेंस दी है कि भाई अब जो कंपनीज हैं वो अपनी डिस्क्रिशनरी जो स्पेंडिंग है वो कम कर रहे हैं। जो कंपनीज हैं वो अगर ऑर्डर कैंसिल नहीं कर रही हैं तो भी वो ऑर्डर को आगे बढ़ा दे रही हैं। तो देखिए उससे होगा क्या ना, अगर वो अपने ऑर्डर को आने वाले 2-4 महीने भी आगे बढ़ा देती हैं या 6 महीने आगे बढ़ा देती हैं, तो पूरी की पूरी जो ईयरली अर्निंग है ना दोस्तों, वो मार खा जाएगी। और वही एक डर की चीज़ है, ठीक है। तो देखिए एनालिसिस से पहले ना आपको मैं ये दिखाना चाह रहा था कि प्रॉब्लम क्या है अभी आईटी सेक्टर में और इन्फोसिस क्यों एकदम आप कह सकते हैं अंडर परफॉर्म कर रहा है बाजार के सामने। आगे आप देखिए, आगे है तो कुछ जो आप बातें चल रही है उसमें आप देखिए तो इन्फोसिस जो दोस्तों वो डाउनग्रेड से आप कह सकते हैं जो डाउनग्रेड की जो रेटिंग है उससे हिट किया है बाय वेव, जब उसने मार्च क्वार्टर की अर्निंग आप कह सकते हैं वीक पोस्ट की है, ठीक है। और एनालिस्ट कॉल ट्रैकर इन्फोसिस में दोस्तों number of buy recommendation on the stock from a quarter ago fell to 29। आप समझिए जो आप कह सकते हैं जब क्वार्टर थ्री के नंबर्स आए थे उस समय से अब तक जो सबसे बड़ी चीज़ हुई है, जहां पहले 42 एनालिस्ट ये कह रहे थे कि भाई स्टॉक को खरीदना चाहिए, वो घट के मात्र 29 रह गए हैं, ठीक है। और जो होल्ड और सेल की सलाह है दोस्तों वो नौ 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 और गिर चुके हैं, यानी कि पूरा का पूरा आप कह सकते हैं कि भाई साहब दहशत का माहौल है, ठीक है। आगे आप देखिए जो आईटी मेजर है दोस्तों, short of its projected revenue growth from the year after disclosing its quarter four numbers, ठीक है। कंपनी ने दोस्तों जो full year growth rate achieve किया है वो 15.4% किया है, जो कि गाइडेंस के नीचे थी, जो गाइडेंस थी 16 से 16.5% दोस्तों, ठीक है। ये तो हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन हमको अभी देखना है एनालिस्ट को। तो देखिए बहुत सारे एनालिस्ट ये एंटिसिपेट कर रहे हैं कि आने वाले समय में जो इंडियन आईटी सेक्टर का जो आउटलुक है वो और भी ज़्यादा गिरेगा, डेटोरिएट होगा दोस्तों थ्रू आउट जो पूरी की पूरी फाइनेंशियल 24 की रेटिंग है। नोमुरा इंडिया यूनिट का दोस्तों इंस्टांस ये है कि जो करंट फिस्कल ईयर दोस्तों ये डिसअपॉइंटिंग होने वाला है दोस्तों रेवेन्यू ग्रोथ के चक्कर पे आईटी कंपनीज के लिए, ठीक है। और नोमुरा की रिपोर्ट ये कहती है कि जैसे जैसा मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट लगातार प्रॉब्लमेटिक हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा चैलेंज पूरी की पूरी आईटी कंपनी के लिए दोस्तों in terms of growth, growth को लेकर के। और देखिए जो डिसीजन मेकिंग है ना, और जब आपकी, आपको पता है जब आपकी कंपनी बहुत ज़्यादा परेशान होती रहती है, डिमांड नहीं आती उसको, लगातार रेवेन्यू जनरेट करने के लिए बहुत मुश्किल होती है, तो कॉस्ट कटिंग और कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन शुरू करती है। और वो भी यही कह रहे हैं यहाँ पे कि जो कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन है उसे बहुत ज़्यादा प्रायोरिटाइज किया जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए ये तमाम चीज़ें हैं, और यही कारण था कि मैं आपके सामने सबसे पहले ये दिखाना चाह रहा था कि ये जो एक आपके अंदर स्लगिशनेस है वो क्यों है। तो आपको समझ में आ रहा होगा हर कोई एनालिस्ट इन्फोसिस से थोड़ा दूर रहने की बात कह रहा है, ठीक है। आगे देखिए कि भाई अपनी रिसेंट रिपोर्ट में इकरा ने भी ये प्रेडिक्ट किया है कि जो इंडियन आईटी कंपनी दोस्तों उसके रेवेन्यू में गिरावट देखने को मिलेगी, और जो सेक्टर है दोस्तों जिसकी वैल्यू आप कह सकते हैं sector which is valued nearly 250 billion dollars, ये आप कह सकते हैं लगातार इसके जो चैलेंजेस हैं और अनसर्टेनिटी ये सिर्फ और सिर्फ बढ़ती जाएगी और ये इनके हायरिंग में बहुत बड़ा इंपैक्ट करेगा, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें भाई, तो एक मोटा मोटी आपको समझ में आ गया कि भैया प्रॉब्लम क्या है। अब चर्चा करते हैं एक एक करके। सबसे पहले क्वार्टरली नंबर्स की थोड़ी बात कर लेते हैं। देखिए बात करें इन्फोसिस दोस्तों तो उसने क्वार्टर ऑन क्वार्टर दर पे तीन दशमलव दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली कॉन्स्टेंट करेंसी के टर्म में, ठीक है, जिसने एस्टिमेट को मिस किया और flat quarter on quarter quarter three growth, ठीक है। यहाँ पर ना क्वार्टर ऑन गिरावट देखने को मिली है, जबकि आप कह सकते हैं एनालिसिस ये था कि जो ग्रोथ है वो फ्लैट रहेगी लेकिन निगेटिव नहीं रहेगी। और प्रॉब्लम क्या हुई, जो यूएस डॉलर की रेवेन्यू दोस्तों उसमें दो दशमलव तीन प्रतिशत की क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको गिरावट देखने को मिली है to four thousand five hundred fifty four million dollars, ठीक है। और जो आप कह सकते हैं जो कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ है दोस्तों वो बहुत बड़े स्तरों पे आप कह सकते हैं एक, एक शार्प मिस देखने को मिली, यानी जो अनुमान था उससे बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली। रीजन क्या था, unplanned project ramp down across telecom, जो आप कह सकते हैं एक सडन कुछ बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली जो ऑलरेडी अनप्लान्ड प्रोजेक्ट थे उसको लेकर के किस किस सेक्टर में, telecom, retail, hitech, mortgage, asset management, investment banking and owing to one time revenue impact due to cancellation and specific client issue. और एक बड़ा कारण ये भी था दोस्तों कि एक वन टाइम रेवेन्यू इंपैक्ट आया कुछ स्पेसिफिक क्लाइंट इश्यूज को लेकर के दोस्तों, ठीक है। यानी आप समझिए करेला फिर ऊपर से नीम चढ़ा वाला हालत हो गया इन लोगों का, ठीक है। आगे इन्फोसिस दोस्तों ये रिपोर्ट किया है, reported rupee revenue, rupee revenue at thirty seven thousand four hundred forty one crore, ठीक है, जो कि दो दशमलव तीन प्रतिशत डाउन रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, ठीक है, यानी यहाँ पे भी गिरावट। एबिटा मार्जिन में कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है forty seven basis point quarter on quarter to twenty one percent, और आप कह सकते हैं जो एस्टिमेट था वो twenty one point three percent, यानी पॉइंट थ्री परसेंट से। आप देखिए इस क्वार्टर की जो टोटल कॉन्ट्रैक्चुअल वैल्यू डील रही है दोस्तों वो 2.1 बिलियन डॉलर में आई है, जिसमें से 21% दोस्तों नेट न्यू है, ठीक है। तो 21% नई डील है और जो ऑलरेडी डील थी वो 2.1 बिलियन डॉलर रही है, ठीक है। आगे चलते हैं, जो टोटल डील हुई है दोस्तों, टोटल आप कह सकते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल वैल्यू की, और ये पूरे साल में जो आता है वो 9.8 बिलियन डॉलर है, जिसमें से बीस चालीस परसेंट नेट न्यू है दोस्तों, ठीक है। यानी पूरे साल में 9.8 बिलियन डॉलर का इनको अब टोटल कॉन्ट्रैक्चुअल वैल्यू मिली है, कॉन्ट्रैक्ट मिला है। बात करें इनके डिजिटल रेवेन्यू की दोस्तों तो ये six thousand eight hundred fifty six crore रहे हैं, सात प्रतिशत का डाउन है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। और आप कह सकते हैं जो एस्टिमेट लगाया था, था वो estimate of rupees six thousand four hundred ninety four crore, ठीक है, ठीक है। आगे देखिए आप यहाँ पाएंगे कि आप कह सकते हैं down 5.6% owing to sharp revenue miss, ठीक है, sharp revenue miss and margin contraction, ठीक है भैया, मार्जिन कॉन्ट्रैक्ट हुआ इस कारण देखने को मिला, ठीक है। तो आप समझिए इस चीज़ को कि माफ़ कीजिएगा, मैंने यहाँ पे एक गलत लाइन पढ़ दी, मुझे लग ही रहा था कि ये कम ज़्यादा कैसे हो रहा है। देखिए जो डिजिटल रेवेन्यू है दोस्तों वो आप देखेंगे 62.9% रहा है टोटल रेवेन्यू के, ठीक है, कितना 62.9 टोटल रेवेन्यू के, जिसमें से ईयर ऑन ईयर आपको कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ 15% में देखने को मिलेगी। ठीक, बात करें नेट प्रॉफिट की दोस्तों तो ये 6,128 करोड़ रहा है, जो कि compare to rupees 6,856 crore, quarter on quarter 7% का डाउन है। और जो एस्टिमेट लगाया गया था दोस्तों वो था 6,494 करोड़। यानी देखिए ऑलरेडी बाजार को ये लगा था कि प्रॉब्लम होगी, लेकिन ये प्रॉब्लम कुछ ज़्यादा बढ़ गई दोस्तों, ठीक है। और रीजन क्या था, रेवेन्यू में शार्प रेवेन्यू डिक्लाइन हुआ और मार्जिन में कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला, ठीक है। बात करें इन्फोसिस ने जो रेवेन्यू ग्रोथ गाइडेंस दी है वो चार और चार से सात प्रतिशत के बीच की दी गई है दोस्तों, in terms of constant currency. ये पूरे के पूरे 24 मार्च 24 के अंत तक की बात कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पे मैं, ठीक है। और मार्जिन का जो एक्सपेक्ट किया गया है दोस्तों वो 20 से 22% की बात कही गई है। और जो मार्जिन कॉन्ट्रैक्शन है वही एक बड़ा कारण है ओवरऑल रेवेन्यू में गिरावट का दोस्तों, ठीक है। देखिए एट्रिशन 20.9% पे रहा है 24.3% में, लेकिन अभी भी ये 20% से ऊपर है, और ये 20% से ऊपर है तो ये it's not good at all, ठीक है। तो ये एक और चीज़ है भाई, जबकि हेड काउंट दोस्तों ड्रॉप हुए हैं भाई 3611 in quarter four twenty three with utilization continuing its downward trajectory. बात करें मैनेजमेंट की तो भैया उन्होंने ना वीकनेस एक्सप्रेस की है किसमें, टेलीकॉम, हाईटेक रिटेल और सर्टेन फाइनेंशियल, जिसमें से मॉर्गेजेस सबसे ज़्यादा रहते हैं दोस्तों। बात करें इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और asset management among other factors leading to uncertainty and delay in decision making. देखिए एक तो जो आपके साथ में मैंने चाहे हाईटेक हो, रिटेल हो, एंड टेलीकॉम हो, उसमें कमजोरी है, लेकिन जो अन्य जगह भी है ना वहाँ पर डिसीजन मेकिंग को लेकर के बहुत ज़्यादा कंपनियां सोच रही हैं, ठीक है। आगे है देखिए, after continued financial outperformance among its peer for major portion of financial 23, और इन्फोसिस के साथ प्रॉब्लम ही हो रही है दोस्तों पिछले काफ़ी समय में, इसने जो इनकी पीयर्स कंपनी है, जो इनके साथ अन्य कंपनी जुड़ी हैं, उनके मुकाबले ये बहुत बहुत आप कह सकते हैं अच्छे रिजल्ट पेश करती थी, लेकिन अब इतना बड़ा सरप्राइज नहीं मिला है क्वार्टर फोर में। यही कारण है कि गिरावट हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। और ये क्या दिखा रहा है, highlight the vulnerability from deteriorating macros despite robust deal win and deal pipeline. यानी कि देखिए जो बड़ी पिक्चर है ना मैक्रोज, वो प्रॉब्लम में है दोस्तों, ठीक है। आप देखिए further quarterly ask rate 1.7 to 2.4% for financial 24 constant currency revenue guidance of 4.4 to 7% appear steep given tough near macro environment. और देखिए यहाँ तक कि प्रॉब्लम ये है कि जो ये गाइडेंस दे रहे हैं वो भी ये कर पाएंगे कि नहीं, ये अपने आप में चैलेंज रहेगा, ये अपने आप में एक इशू रहेगा दोस्तों, ठीक है। आगे चलते हैं और कुछ अन्य चीज़ों में चर्चा करते हैं। देखिए यहाँ पे आप पाएंगे एक पॉजिटिव साइज इन्फोसिस का। इन्फोसिस देखिए, जो जब ये सलिल पारिख जी के अंदर में थी तो इन्होंने कुछ खरीदारियाँ की थी, कुछ एक्विजिशन की थी, जो जिसका नाम है वुंग डूडी। तो इसने काफ़ी अच्छा जंप दिखाया दोस्तों और ओवरऑल काफ़ी डिसेंट सा परफॉर्मेंस रहा है, ठीक है। और ये कारण मैं इसीलिए दोस्तों क्योंकि हर एक चीज़ थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए कि उन्होंने खरीदा क्या है और किस में अच्छी परफॉर्मेंस हो रही है, किस में ख़राब परफॉर्मेंस हो रही है, ठीक है। आप देखिए इन्फोसिस ने सलिल पारिख जी के अंडर कुछ खरीदारी की थी, have been small in size, जो कि स्मॉल इन साइज थी, to aid in building capability and experience, ठीक है। सैस प्लेटफॉर्म और बीपीओ में कुछ अपनी पैट बढ़ाने के लिए उन्होंने ये खरीदारी की थी। Aggregate revenue, simple addition of revenue and assuming no inter-party transaction of acquisition discussed below add up to six six twenty-four million US dollar and account for just three to four, three point four percent overall revenue, ठीक है। Of course there will be revenue arising from synergies which might end up getting booked in the parent entity, ठीक है। We discuss revenue performance in some cases margin performance in quarter two of financial acquisitions below. यानी देखिए इसमें कहा जा रहा है ओवरऑल जो है जो एक्विजिशन वो सही रहे, लेकिन जो मार्जिन है वो भी वहाँ से भी एक प्रॉब्लम हमको देखने को मिल रही है दोस्तों, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक एक करके हम जाएंगे तो हमारा जो मेन है वो छूट जाएगा, तो क्या होगा दोस्तों, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, ठीक है। आप भी देखिए margin moderator for consecutive year, पिछले दो सालों से ना दोस्तों मार्जिन लगातार इन्फोसिस के थोड़े से आप कह सकते हैं मॉडरेट रहे हैं, थोड़े से वीक साइड में रहे। कैसे? जो एबिट मार्जिन है वो लगातार मॉडरेट रहा है दोस्तों at 21.1% financial 23 from its peak financial 21 on the account of increase in freshers hiking hiring. देखिए जो मार्जिन का हाई, एबिट मार्जिन का हाइक था, जो पीक था, माफ कीजिएगा हाइक नहीं बोलना चाहिए, पीक था, वो फाइनेंशियल 21 था, लेकिन उसके बाद लगातार गिरावट इसलिए है क्योंकि लगातार फ्रेशर्स को हायर किया जा रहा है दोस्तों, और ये लीड क्या कर रहा है कि lower billable counts and under utilization resources. देखिए बात यहाँ हायरिंग की नहीं है, जब आप एक इतनी बड़ी कंपनी का हिस्सा होते ना तो अंडर यूटिलाइजेशन एक बहुत बड़ा कंसर्न होता है, और यही अंडर यूटिलाइजेशन आपके बैलेंस शीट में इतनी आसानी से आता है दोस्तों, और काफ़ी लंबे समय तक आता है, क्योंकि आपको हायरिंग आपके साथ ट्रेन करने में साल छः महीने का समय अच्छा लगता है दोस्तों, ठीक है। आप देखिए इसके साथ साथ incremental spend in third party resources, जो लगातार थर्ड पार्टी रिसोर्सेज यूज किए जा रहे हैं उसके कारण खर्चे बढ़ते जा रहे हैं दोस्तों।
जैसे software hardware as a part of delivery has increased in financial 23 to 1.1 billion dollar, और देखिए 0.7 बिलियन डॉलर से बढ़ के 1.1 बिलियन डॉलर आ गई है। और इसने भी बड़ा दबाव बनाया दोस्तों, आप कह सकते हैं स्टॉक में, ठीक है। आगे है, और जो कॉम्प-, जो कॉम्पनसेशन दोस्तों in the inflationary on environment on site is expected to further pressure its margin. देखिए ऑन साइट जा करके काम करना आजकल वापस से कोविड के बाद से शुरू हुआ, और जिस तरह की इन्फ्लेशन चल रहा है, जिस तरह की महँगाई चल रही है, इसने बड़ा झटका दिया है दोस्तों मार्जिन्स को। क्या दिया है? बड़ा झटका दिया है दोस्तों मार्जिन्स को, ठीक है। आगे देखिए तो and the margin headwinds above are partially offset by decline in subcon of revenue to 9.6% inventory from 10.6%. आप देखिए considering the inflationary, uh, environment, company has given on an EBIT margin guidance of 20-22%. और जिस तरह से महँगाई है, जिस तरह इन्वेस्टिंग एनवायरनमेंट है, कंपनी भी साफ-साफ जो कह रही दोस्तों अपने जो आप कह सकते हैं गाइडेंस के ऊपर, वो भी मार्जिन को लेकर के सिर्फ एबिट मार्जिन सिर्फ 20 से 22% रहने की बात की जा रही है, ठीक है। तो ये तमाम इश्यूज हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, की कॉन कॉल हाईलाइट्स। अब बात करते हैं भाई साहब कि कॉन कॉल, जो की कॉन कॉल हाईलाइट्स है वो क्या है। और देखिए कंपनी के लिए की कॉन कॉल्स क्या हैं वो जानना आपको बहुत ज़रूरी है अगर आप एक लॉन्ग टर्म में निवेश कर रहे हैं। वैसे तो हम यहाँ तक जब वीडियो हैं काफ़ी चीज़ें ऑलरेडी आप कह सकते हैं कवर कर चुके हैं, लेकिन आप देखते हैं। देखिए जो रेवेन्यू ड्रॉप हुआ इसके पीछे का कारण दोस्तों जैसे मैंने पहले बताया, ramp down of project by client in sector such as कि जो सेक्टर है चाहे वो टेलीकॉम हो, रिटेल, हाईटेक, यहाँ से जो बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं उनको रैंपिंग डाउन किया जा रहा है। और <clears throat> one off project cancellation certain cases, और एक बड़ा प्रोजेक्ट जो कैंसिल हुआ जो एक बहुत बड़ा दबाव डाला है दोस्तों, ठीक है। आप देखिए जो करंट डील पाइपलाइन है दोस्तों और ऑनगोइंग मैक्रो अनसर्टेनिटीज है are being considered in revenue guidance of 4 to 7% in constant currency. और देखिए कई लोग ये पूछ रहे थे कि भाई आप जो 4 से 7% का रेवेन्यू गाइडेंस दिए हो वो क्या नेगेटिव जो मैक्रो एनवायरनमेंट है इस तमाम चीज़ को प्राइसिंग कर चुके हो। तो पॉजिटिव चीज़ ये है कि कंपनी का भी हम जो भी सिनेरियोज हैं नेगेटिव और अल्ट्रा नेगेटिव उस सबको देख करके हमने रेवेन्यू गाइडेंस दी है दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए, और कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन और ऑटोमेशन रिलेटेड जो डील्स हैं वो क्वार्टर फोर फाइनेंशियल 23 में काफ़ी हद तक बढ़ रही है दोस्तों, ठीक है। जो सिक्वेंशियल डिप देखने को मिला है मार्जिन दोस्तों वो देखने को इसलिए मिला है due to lower utilization and one off revenue impact decide despite lower subcon cost दोस्तों। देखिए आप इसकी बजाय मैं आपको समझा दूं कि जो मार्जिन को लेकर के कंपनी की स्ट्रैटेजी है वो यही है, कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन दिखाओ और ज़्यादा ज़्यादा ऑटोमेशन की तरफ जाओ दोस्तों, ठीक है। आगे वो कंपनी का ये कहना है कि उसने it has launch efficiency improvement programme, उन्होंने बहुत सारे इफिशियंसी इंप्रूवमेंट प्रोग्राम शुरू किए हैं ताकि मार्जिन बेटर हो मीडियम टर्म में और एम्प्लॉय पिरामिड उसे बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया जाए, जिसके कारण यूटिलाइजेशन बढ़े और जो सब कॉन कॉस्ट को घटाए दोस्तों, ठीक है। इतना ही नहीं, जो एक परेशान करने वाली चीज़ ये है कि जो डिसीजन मेकिंग देखी जा रही है दोस्तों क्लाइंट की तरफ से, वो लगातार बढ़ती चली जा रही है, स्पेशली जब लार्ज डील्स की बात हो रही है, ठीक है। यानी आप समझिए जो लगा हर एक कह सकते हैं लार्ज कैप आईटी कंपनी की ये बात कह रही है कि भाई जो बड़े एम्प्लॉयज़ हैं ना वो बहुत ज़्यादा सोच समझ के डील कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी वही बात हो रही है, ठीक है। आगे लिखते हैं जो यूएस है दोस्तों is more adversely impacted than the European market in terms of demand environment. और सबसे बुरी हालत दोस्तों यूएस की है, जो डिमांड एनवायरनमेंट से इतना ज़्यादा ख़राब, अब वहाँ से इतनी ज़्यादा ख़राब डिमांड आ रही है दोस्तों। आप देखिए despite attrition at leadership level it feels confident about the talent put at senior level, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, डिविडेंड मिल चुका है, this and that, but at the end of this interview दोस्तों, at the end of this video आप एक चीज़ समझिए, गिरावट का रीज़न क्या है आपको अब तक समझ में आ चुका होगा। यूएस एक बहुत बड़ा फैक्टर दोस्तों, यूएस से जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। इवन आपने यहाँ पे देखा ये प्रॉब्लम यूरोपियन मार्केट से भी ज़्यादा है, और मैं इसीलिए कहूँगा एटलीस्ट फर्स्ट हाफ तक आपको पेशेंस रखना पड़ेगा अगर आप लार्ज कैप आईटी स्टॉक पे निवेश कर रहे हैं। ये पूरा वीडियो एक आप कह सकते हैं एजुकेशनल पर्पस के लिए था, कोई बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं दोस्तों। प्लीज़ कोई भी पोजीशन बनाए वित्तीय सलाहकार सलाह जरूर लीजिएगा। और आज रात नौ बजे जो आप कह सकते हैं एक लाइव सेशन होता है दोस्तों हर सैटरडे को, वो होने वाला है, तो कोशिश करिएगा आप उसे ज्वाइन कर सकें। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।